नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का। दोस्तों, क्या आपके भी H S S C C T भर्ती में नंबर कम हो रहे हैं? यानी कि आपका जो आंसर की के अकॉर्डिंग जो स्कोर बन रहा था, प्लस ऑब्जेक्शन के नंबर मिलने थे उसके अकॉर्डिंग जो स्कोर बन रहा था, लेकिन आपका अब जो स्कोर कार्ड मिला है उसके अंदर जो स्कोर है वो कम हो रहा है, किसी के तीन नंबर, चार नंबर या दो नंबर या एक नंबर। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। और आप ये काम कर लेते हो तो आपका यदि असलियत में ही स्कोर कम हुआ है तो 101% सही हो जाएगा, ये मैं गारंटी के साथ बोल रहा हूँ। तो वीडियो को ध्यान से देखना, वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करना। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगा, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाएँ, और जितने भी साथी इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों, शुरू कर लेते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों, आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आपके फॉर एग्जांपल किसी साथी ने साठ क्वेश्चन सही किए और उसके तीन क्वेश्चन है वो ऑब्जेक्शन के नंबर थे, अब उसने पॉइंट नाइन फाइव से मल्टीप्लाई करके सही से देखा है, ये भी आपको पता होना चाहिए। अब कुछ साथी ये कहेंगे कि जी मेरे साठ प्लस तीन तिरसठ नंबर बन रहे थे, लेकिन एच एस एस सी ने तो मेरे को साठ या इकसठ दिए है। तो वो भी ध्यान रखना कि इसको आप पॉइंट नाइन फाइव से मल्टीप्लाई करके देखना और उसके बाद देखना कि ये स्कोर है वो कम हो रहा है या नहीं। अगर उसके बाद भी आपका स्कोर कम हो रहा है तो उसका मैं आपको बता देता हूँ क्या करना है। आपको क्या करना है, सबसे पहले बिल्कुल ध्यान से देखना, अच्छे से समझना। एच एस सी ने एक व्हाट्सअप नंबर जारी कर रखा है H S C help desk के नाम से, और यदि आपके पास नहीं है तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये नंबर है, आप ये नंबर है अपने फ़ोन में सेव कर सकते हैं। सारी चीज़ें ध्यान से देखना क्या क्या चीज़ें हैं। आपको ये नंबर है, इस नंबर पे व्हाट्सअप करना है और क्या व्हाट्सअप करना है ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ, एक बार देखिए। ये किसी कैंडिडेट की आंसर सीट है, तो आप सेम इसी तरीके से अपनी आंसर सीट है उसके ऊपर आपका पूरा डाटा दिया होगा, रोल नंबर वगैरह सारी चीज़ें, तो आपको वो आंसर सीट है वो अपलोड करनी है और साथ में ये लिखना है, जैसे इन्होंने क्या लिखा है, please tell the reason why इतने नंबर है कम हो रहे हैं, have been reduced in my score card issue according to the official answer key of N T A. आप इसमें अगर आपको लग रहा है कि ऑब्जेक्शन के अकॉर्डिंग कम है तो आप वो भी साथ में डाल सकते हैं कि ऑब्जेक्शन और प्लस एन टी ए के आंसर की है उसके अकॉर्डिंग मेरे नंबर कम हो रहे हैं, तो वो कम क्यों हो रहे हैं। तो इस चीज़ का जवाब है आपको एच एस सी ने जैसा बता रखा है, आपको चौबीस घंटे में इसका जवाब दिया जाएगा, लेकिन चौबीस घंटे में शायद इसका जवाब नहीं मिलता, दो से तीन दिन के अंदर इसका रिप्लाई आ जाता है, जैसा कि मैंने देखा है। एक दो बार पहले भी मैंने इस पर ट्राई किया है तो दो से तीन दिन में इसका रिप्लाई आ जाता है। तो आप भी इसके ऊपर लगाइए। और ये, ये किसी कैंडिडेट का हमने लगा के देखा है तो ये आज की डेट में ही लगाया गया है, और जैसे ही इसका रिप्लाई आता है तो मैं आपके साथ शेयर ज़रूर करूँगा कि एच एस सी इस पर क्या रिप्लाई देती है और क्या इस पर एक्शन लेती है।
तो आप भी इस पर ट्राई कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा ये चीज़ें जाएगी उनके पास तो एचएससी में इस चीज़ का पता चलेगा उनको कि हाँ एग्जैक्ट में एक्चुअल में दिक्कत है। अभी शायद ऐसा है कि एचएससी चेयरमैन साहब या एचएससी को इसका पता नहीं है कि ये दिक्कत आ रही है या नहीं आ रही है। तो ये चीज़ें आपको बिल्कुल सही से पता लग जाएगी। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ऑब्जेक्शन एचएससी के पास पहुँच सके। और जब पोर्टल का लिंक ओपन करेगी तो उसमें भी हम ये चीज़ें जो है लगाएंगे, लेकिन उससे पहले आप ये काम ज़रूर कीजिए ताकि हमें जो हमारी मेहनत के अंक है वो मिल सके।